तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके whatsapp में कोई भी notification nahi aata hai, आपके whatsapp में कोई भी message nahi aata hai, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम आपको यही बताएंगे। अगर आपके whatsapp पर कोई भी message आपको रिसीव नहीं हो रहा है, आपके whatsapp में कोई भी message आपका नहीं आ रहा है या message आ रहा है और वो आपको जब whatsapp ओपन करते हैं तब आपको पता चलता है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। आपके whatsapp में कोई भी notification आए, कोई भी message आए तो वो आपके यानी कि होम स्क्रीन पर आपको शो नहीं होता है, आपके notification में आपको पता नहीं चलता है। जैसे हम आपको दिखाते हैं, हम अपने सेकेंड मोबाइल फ़ोन से यहाँ पर कुछ भी एक टाइप करके सेंड करते हैं। सेंड करने के बाद अभी हमें यहाँ पर पता चल जाएगा कि हमारे whatsapp के अंदर यहाँ पर notification आ चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह के अगर आपके whatsapp में शो नहीं होता है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स करेंगे। जैसे सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ पर अपना whatsapp को ओपन करना होगा। जैसे आप यहाँ पर whatsapp को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि हमारे whatsapp में एक message आया है और वो हमें शो भी हुआ था। हम यहाँ पर फिर से एक message को सेंड करते हैं। सेंड करने के बाद अभी हमारे पास आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से शो हो जाता है। तो अगर आपके whatsapp में शो नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स करेंगे। सबसे पहले आपको अपना whatsapp को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद इस तरह का आपके सामने सेटिंग आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको मिल जाएगा सेटिंग, आप इस सेटिंग पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस सेटिंग पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा notification, आप notification पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप notification पर क्लिक करते हैं उसके बाद इस तरह का आपके सामने पेज आएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा रीसेट notification सेटिंग्स, आप इस पर एक बार क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा रीसेट, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो notification का सेटिंग होगा वो यहाँ पर रीसेट हो जाएगा। अगर आपका सेटिंग यहाँ पर रीसेट नहीं होता है तो आपको एक बार चेकआउट करना होगा, तो आपको ये सेटिंग मिल जाएगा। आप इस सेटिंग को जरूर यहाँ पर इनेबल करेंगे और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे और ये सेटिंग आपको यहाँ पर मिल जाएगा ग्रुप के लिए, तो आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर देंगे, आपका सारा प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। अब यहाँ से आपको बैक आना होगा। बैक आने के बाद और भी यहाँ पर आपको बैक आना होगा। बैक आने के बाद अब यहाँ पर आपको करना क्या है, अब आपको एक बार अपने whatsapp पर लॉन्ग प्रेस करना होगा, यानी कि दबा के रखना होगा और उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा आई बटन, आप इस आई बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप आई बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने whatsapp का ऐप इन्फो निकल कर आ जाएगा। अब यहाँ पर मिल जाएगा आपको नोटिफिकेशंस, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये चेकआउट करना है कि आपने इस सेटिंग को इनेबल करके रखा है या नहीं। तो अगर आप इस सेटिंग को इनेबल नहीं करेंगे तो आपके whatsapp में कोई भी notification नहीं आएगा। तो आप इस सेटिंग को इनेबल कर लेंगे और यहाँ पर जितना सारा आपका सेटिंग मिल जाता है आप इन सारे के सारे सेटिंग को आप यहाँ पर इनेबल करेंगे, आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर आपका अब भी यहाँ पर प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो अब आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल फ़ोन के notification सेटिंग में जाना होगा। वहां पर आपको देखना होगा कहीं आपने whatsapp का notification तो बंद नहीं कर दिया है।
आपने फ्लोटिंग notification तो नहीं बंद कर दिया है, तो वहां पर आपको चेकआउट कर लेना है और आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और आपको एक बार ये भी चेकआउट करना है कहीं आपने अपने फ़ोन के अंदर डी एन डी मोड तो नहीं इनेबल किया है, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब तो आपने इनेबल करके नहीं रखा है। अगर आपने डू नॉट डिस्टर्ब इनेबल किया होगा तो आपके यानी कि फ़ोन में कोई भी message नहीं आएगा किसी भी एप्लीकेशन का। यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब का मतलब होता है कि अगर आप इसे इनेबल कर देंगे तो आपके फ़ोन में जितने सारे message आएंगे उनका पॉपअप शो नहीं होगा और वो आपके message तो आ जाएंगे, उनका पॉपअप आपके सामने शो नहीं होता है। तो यहाँ पर देखने को मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब, मैंने इसे ऑन नहीं किया है। तो आपको ये सारा चेकआउट करना होगा और आपके बाद उसके बाद आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। फिर पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।